हेलो दोस्तों, नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का। इस वीडियो में हम बात कर रहे हैं शिक्षक भर्ती छात्रों पर लाठी चार्ज के बारे में। शिक्षक भर्ती छात्रों के ऊपर लाठी चार्ज को लेकर कमर तोड़ दी गई है, जहां पर बिहार में नई सरकार प्लस बीजेपी को लेकर बात करेंगे। साथ ही हम बात करेंगे पहले शिक्षक भर्ती की बारिश, अब लाठियों के तूफान के बारे में। वैसे तो हम जब से छोटे होते हैं तब से हमें सिखाया जाता है कि माता-पिता के बाद में अगर कोई तीसरा है तो वो सबसे श्रेष्ठ है हमारे लिए गुरु। कभी कहा जाता है कि शिक्षक समाज का आईना होता है, तो कभी और भी बड़ी-बड़ी बातें सिखाई जाती हैं। लेकिन ये सारी बातें सिखाई जाने के बाद हम शिक्षकों के ऊपर किस तरीके से लाठी चार्ज कर सकते हैं, ये एक सोचने वाली बात है। सेम टू सेम वही चीज़ देखने के लिए मिली, जिस प्रकार कहने के लिए तो बहुत सारा ज्ञान, लेकिन जब बात इस्तेमाल करने की आए तो इस ज्ञान का किसी काम नहीं आना, क्योंकि सिखाया तो हमें कुछ और जाता है शिक्षकों के बारे में, लेकिन उनके ऊपर लाठियां जब बरसाई जाती हैं तब कहीं ना कहीं इस बात को लेकर सवाल खड़े हो जाते हैं कि जो हमने सिखाया था वो तो इन्होंने काम में लिया ही नहीं, है ना। अब यहाँ पर थोड़ी सी बात कर लेते हैं शिक्षक भर्ती छात्रों के ऊपर लाठी चार्ज के बारे में, जहां पर कई अभ्यर्थियों की कमर टूटी, किसी के हाथ तो किसी के सर तो किसी का कुछ और, क्योंकि इस प्रकार की घायल होने की जो जानकारी है वो देखने के लिए मिली है। हाल ही में आपने देखा होगा कि बिहार के अंदर शिक्षा की क्रांति आपको देखने के लिए मिली, जहां पर चीज़ें आप सभी के सामने कुछ ऐसी आई कि लगातार बम्पर पदों पर शिक्षक भर्तियों के विज्ञापन जारी हुए, तो उस समय पर निश्चित तौर पर शिक्षक भर्तियों की बारिश आप सभी को देखने के लिए मिली और ये जो बारिश है वो अभी भी जारी है, बंद नहीं हुई है। लेकिन बारिश के बीच में आप देखते हैं ना कि ओलावृष्टि हो जाती है तो उसको आप तूफान कह देते हैं, है ना। तो वही तूफान यहाँ पे बीच में आ जाता है लाठी चार्ज के तौर पे, और ये आपको देखने के लिए मिलता है बिहार के अंदर ही। सक्षमता परीक्षा के विरोध में शिक्षकों का जो प्रदर्शन है वो जारी है। पुलिस ने इनके ऊपर लाठियां बरसा दी हैं। और ये जो आप सभी को उम्र दराज देखने के लिए मिल रहे होंगे, जैसे कि आप सभी यहाँ देखेंगे, कोई आपके चाचा की उम्र का होगा, कोई आपके पिताजी की उम्र का, या, अ, मोस्टली जो होंगे वो आपसे ज़्यादा की उम्र के ही होंगे। और ये, अ, एक तरीके से शिक्षक ही हैं जो कि यहाँ पर उनके, अ, विद्यालयों में पढ़ाते हैं, जिनको नियोजित शिक्षक के नाम से हम जानते हैं। इनके लिए सरकार ने एक प्रावधान बनाया कि जो परीक्षा पास करेंगे बस उन्हीं को हम शिक्षक बना करके रखेंगे, बाकियों का क्या होगा ये बाद में देखा जाएगा। यहाँ पे लिखा भी हुआ है कि भाजपा कार्यालय के पास शिक्षकों को खदेड़ा लाठीचार्ज, सक्षमता परीक्षा में फेल शिक्षकों को हटाने पर फैसला अभी नहीं हुआ है, ऐसा कहना है मंत्री का। लेकिन उनका मानना यह है कि अगर हम फेल हो जाएंगे तो उसके बाद में हमें सेवाओं से बाहर किया जा सकता है और उसके बाद में एक बड़ा नुकसान देखने के लिए मिलेगा। जैसे कि आप शिक्षा मित्रों को ले लीजिए, वो भी आज चाहते हैं कि उनको, अ, परमानेंट टीचर बना दिया जाए। अब उनको हटाया तो नहीं गया, ये बात सच है, लेकिन लगा के रखने का भी कोई बेनिफिट नहीं है, क्योंकि ना तो कोई उत्तर प्रदेश में शिक्षक भर्ती आ रही है शिक्षा मित्रों की वजह से, और ना ही शिक्षा मित्रों को कोई बेनिफिट मिल पा रहा है, क्योंकि दस हज़ार उनके लिए सफिशिएंट नहीं है।
एक सेकंड के लिए आप बीएड बीटीसी है नौकरी साइड से रख करके ये सोचिए कि क्या दस हज़ार में हम कुछ कर सकते हैं? नहीं। अगर उनको हटाकर कोई और काम किया जाता, उनके लिए कोई और व्यवस्था कर दी जाती तो उसमें थोड़ा वेतन बढ़ा करके मिलता, शायद उनका फ्यूचर ब्राइट हो सकता था, जो कि अभी नहीं है, है ना। और उनकी वजह से जो नई शिक्षक भर्तियाँ आनी थी वो भी रुकी हुई है। तो सीधे शब्दों में देखा जाए तो दोनों तरीके से अभ्यर्थी और शिक्षा मित्रों का ही नुकसान है। सेम यहाँ पे अगर बात की जाए नियोजित टीचर्स के बारे में है, उनका कहना यह है कि हमें सीधे नौकरी दे दी जाए शिक्षक के पद पर। उनका कहना यह है कि हम आपको हटाएंगे नहीं अगर आप फेल हो जाएंगे तब भी, लेकिन अगर शिक्षक के पद पर फेल हुए तो शिक्षक जैसी जो सुविधाएं वो इनको नहीं मिलेंगी जो नियोजित शिक्षकों को मिलती हैं। फिलहाल मुद्दे की और महत्वपूर्ण बात यह है कि ये अपनी मांगों को लेकर पटना में धरना प्रदर्शन कर रहे हैं और वहाँ पर एक बार फिर से अब लाठी चार्ज जैसे माहौल देखने के लिए मिल रहे हैं। न्यूज़ आप सभी के सामने है, समाचार पत्रों से ली गई है। Thank you for watching this video.